सब्सक्राइब कीजिए जब बाइच चैनल को और बल आइकन को भी प्रेस कीजिए ताकि आप कोई भी अपडेट मिसना कर पाए डेबिट कार्ड मिलने के बाद ATM पिन कैसे अपरात करें ATM जेनरेशन प्रोसेस 2018 हलो फ्रेंट्स मेरा नाम जीवे है और आप देखरें मेरे शैनल साफ पाइट तो यह है मेरा एमवी चिप बेस्ट डेबिट कार्ड तो कुछ इस तरह का टेविट कार्ड आपको भी मिलनेगा तो डेबिट कार्ड पिन पाने के चार तरीके हैं अपने स्टेट बैंक ATM चाहे अ अपने नजदीकी स्टेट बैंक के ATM जाकर नया कार्ड को कार्ड के स्लोट में डाले भाशा चुने स्क्रीन पर नीचे धाहिनी तरब पिन जेनरेशन को चुने आपके 11 अंको का खाता संक्या दर्श करे और उसके बाद 10 अंको का रेजिस्टर मोबाइल नंबर दर्श करे आ आपके रेजिस्टर मोबाइल पर एक वन टाइम पासवर्ड आएगा कार्ड को दुबारा कार्ड के स्लोट में डाले भाशा चुने पासवर्ड के रुप में उसी ओटीपी को डाले फिर नया चार अंको का पिन बनाए ओटीपी मिलने के दो दिन के अंदर ही आपको नया प डाइब करें पिन स्पेस कार्ड का अंतिम चार संख्या और बैंक खाते का अंतिम चार संख्या और भेते उसे पांच छे साथ चे साथ चे पर आपके रजिश्ट मोबाइल नंबर पर ओटीपी आएगा फिर स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के नजदी की एट्यम में जाकर एक एड्रेस पर लॉग इन करें, इस सर्विसस को चुने, एट्यम कार्ट सर्विसस, फिर OTP प्राप करने के लिए ATM जेनरेशन को चुने, प्रोफाइल पासवर्ट के जरिये प्रोसेस को पूरा करें, याद रखिए जब भी आप URL चुने तो उस पर HTTPS होना बहुत ही जरूरी है लास्ट तरीका है टोलफी नंबर पर कॉल करके, अपने रजिस्ट मोबाइल नंबर से डायल करें, इस दो में से किसी एक टोलफी नंबर पर और दिये के निर्देशों का पालन करें, फिर OTP प्राप्त होने के बाद, SBI के ATM से पिन प्राप्त कर लिए, लेकिन सबसे बढ़ तरीका है वो पहले वाला, जहां पर आप ATM पे ही जाके अपना पूरा पिन जेनरेशन का प्रोसेस को कर सकते हैं, वही सबसे बेस्ट तरीका है मेरे ख्याल से, तो यह वीडियो आप कैसी लगी जोरू पता या कमेंट करें, मेरी पिछली वीडियो इसी से रिलेटेड है, उस आनिवाद